नमस्कार हम फरिदाबाद के लेजर वाली सेक्टर 50 में हैं जहां पर मिशन जागरिती ने मात्री सम्मान के लिए कारेकरम का आयोजन किया था बच्चों की पेंटिंग कॉमपेटिशन थी कुछ माताओं का सम्मान भी किया गया आईए उन से बात करते हैं कि उन्हें आज कैसा महसूस हो रहा है कि मिशन जागरिती ने उनकी इतनी मेहनत और उनके कारेकर की सफलता को सम्मान किया है माता जी आपको आज मिशन जागरिती की तरफ से समान दिया गया एक मा का योगदान कोई भुला नहीं सकता उसकी कोई बराबरी नहीं है पर आप कैसा महिसूस कर रही है आज बहुत अच्छा लगा आपने हम लोग के लिए बहुत अच्छा की आपने किन किन तकलीफों का सामना कर रहा है सभी करते हैं सभी के जीवन में कुछ ना कुछ कश्ट होते हैं लेकिन हम आपसे पूछना चाहेंगे क्योंकि आज आप बहुत भावोख हैं इसलिए हम जानना चाहेंगे कि आप आपने किन कश्टों का सामना किया आप से बात करते हैं माताजी आप बताइए आप आज कैसा महसूस कर रही है तुछ है अभी तब चल रही है तब खराब होई आता है तो बहुत जी बोला है कि चलो आपको कुछ मिल जाएगा आज आ गई आपको अच्छा लगा है अच्छा लगा में खुब बनिया लगा माताजी आप बताईए आज मिशन जागरिती ने सभी माताओं का सम्मान कर रहा है आपके दिल में कैसे भाव हैं आज हमें बहुत अच्छे लगए इदर आके मतलए आप हमारे सब बच्चे हैं हमारे सेंटी साल हो गए जो घर वाले गुजरे हैं दो छोटी छोटी लड़ी कहा थी उस टाइम हमने मेनत करके उनको पढ़ाया लिखाया एक नर्स बढ़नी आप और एक मतलब नहीं है वह वी नहीं था डमरानी था अपना जो मैं आज वी अरिट आशरम में आ गई बहुत अच्छा लगा बच्चों की अपना उमर बढ़ी करे जिन्हों नहारे इतना समान की आए बहुत अच्छा लगा जिए अगई? मेरे बाहु का बारेट का परेशान था फिर बाहु नी बेमार पर गए में होस्पिटल इंची थी बेटा बेमार पर गई में आसरम में या गई खाने पीने कोछ नहीं था जुदुदु गो बेटी जमान जमान धूरा पपर है इस प्रिये हम अपुरा दास्रा में चाले हैं आपने देखा कि मिशन जागरिती का जो संबान देने का एक जो कारिकरम था उनका जो देश्य था वो केवल यह नहीं था कि समाज गे देखे कि इन माताओं ने कितने कश्टों से अपना जीवन व्यतीत करा पर इनके दिल के तसल दिलाया जाए कि इनोंने जो काम करा अपने जीवन में जो कश्ट से हैं वो जाया नहीं गए हैं समाज उनको पहचानता है उनका सम्मान करता है मिशन जागरती को बहुत-बहुत शुब कामना है सभी माताओं की तरफ से और बहुत-बहुत आशिरवादी मिशन जागरती का के सफल नहीं होता है आपका हमेश्याओक रहता है नके हर कारिक्रम वह मैं हमें बताइए कि आज आपको कैसा महसूस हो रहा है कि इनोंने माताहों का संवान किया है मैं जो मांता हूं मिश्चन जागरत एक तो करिवार है और हर रहार कुछ ना कुछ पूरी जेए अपने घर आपके सोचेगा जब उसके माबाब का समान हो सकता तो मैं भी अपने माबाब का समान करूं क्योंकि इसका धिये सिरफ यही था कि कैसे आप अपने बड़े बज़ूर्गों का समान कर सके हुणी जी आपके इस कारेक्रम से मिशन जागरती के इस कारेक्रम से युवाओं को एक बहुत स्ट्रॉंग एक मेसेज जाता है अच्छा संदेश जाता है आप अपने तरफ से युवाओं को क्या कहना चाहेंगे मैं तो यही कहता हूं जैसे कि खुद भी मैं अपने में मानता हूं कि अगर हम अपने माबाप की इज़त करते हैं और उनकी जरूरतों का ध्यान रखे और हमारे दिल में पूरे दिल में यह आता रहे कि आज हमारे पिता जी कहा है हमारी ममी कहा है तो भगवान की पूजा करने सब्सक्राइब किया और सभी बच्चे माता पिता सभी ने पार्टिसिपेट किया बुजूर्गों का सम्मान किया गया मात्र शक्ति का सम्मान किया गया यह विचार आपके ध्यान में कैसे आया है है कि मिठें आप करेंगे अगर मैं अपने घर में सम्मान करता तो खाली में ही देखा मैंने पभलिक के बीच में में सन्जागरती की संसता द्वारा सममाता हो को भेनों-विच्जद्रि सम्मान दिया उसके एक सब लोग अपने बड़े बूलों का सम्मान करें आधर करें यह भावना रखके मैंने संजागरी तरफ से प्रोग्राम रखा और चित्र कलावी इसके साथ रखी उससे भी उन बच्चों को सीखने को मिलेगा कि आप पैंटिक जो माताओं के लिए बना रहे हो तो उनके जी आज के परिवेश में एक महिला से महिला को जादा शिकायत रहती है कि हमें वो सम्मान नहीं मिलता घर में इस तरह का कारेक्रम आयोजित करके इसका हिस्सा बनके आपको कैसा मैसूस हो रहे है मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि एक मा का सम्मान हो रहा है और दीरे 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 लोगों के मन में ये बात आ रही है कि एक लड़की का एक औरत का एक मा का सम्मान करना चाहिए जो कि पहले नहीं था मैं मिशन जागरती और इससे जुड़ी और भी बहुत से संस्ता हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगी कि वो लड़कियों को, औरतों को, महिलाओं को, बेटियों को सब को बहुत इज़त दे रहे हैं और ये बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओं का ये कारिक्रम आगे चलता रहे ताकि देश में जितनी भी महिलाओं हैं, वो आगे बढ़ चड़कर और अच्छी तरह से उन्नती करें और हर चीज में अवल आए और उमवती जी, हमें बताईए, जैसे आज इस कारिक्रम में आपने देखा कई महिलाओं का समान किया गया हम हमारे परिवारों में क्यों ऐसा हो रहा है, कि हम घर में बुज़ूर्गों का समान नहीं कर पाते हैं क्यों उनके साथ अपने आपको अचाहर Finance घरपाते है कि एक कमरानी पुरा घर हमारे मातापिता का होना चाहिए और आज के सब्सक्राइब जो लगाव है वह आज के लप्रती टीवी में इंटरनेट में यह चला कि हम बुजरुगों के पास बैटने में लगते हैं हम लोगों नहीं बैट पा रहे हैं वापे तो मैं सभी से यह हाज जोड़के निवेद करना चाहूंगे कि अपने मातापिता को सब्सक्राइब रखो पहले कि मातापिता जिस घर में मान सम्मान होता है उसमें बगवान का भी सबसे पहले वास रहता है साहिल जी आप मिशन जागरती के कारीकram के बारे में आपका क्या कहना है कि उन्होंने बुजूर्गों का मातिय शक्ति का सम्मान किया बेन जी पहले तो मैं आप सब का और पूरे मीडिया का स्वागत करना चाहूंगा और दूसरी बात ये कि मिशन जागरती मंच एक भारत का बहुत परिसिद मंच बन चुका है ये परिवार है और बहुत बढ़ चड़के हर चीज में ये बहुत चड़के भाग लेते हैं और आज का जो प्रोग्राम रखा गया है हमारे राजेश भूटिया जी ने और परवेश मलिक जी ने बहुत अच्छा प्रोग्राम किया है और ये बड़े बुजर्गों को जो आज सम्मान दिया है इनोंने इससे ये पता चला है कि हमें अपने भी घर में बड़े बुजर्गों का सम्मान करेंगे तो उससे अच्छा दन्यगर क्या हो सकता है जो मा की जट करेगा वो बाप की भी जट करेगा अगर ये संदेश घर गर तक सिला जाए तो हमारा देश बहुत ही अच्छा हो जाएगा किसी चीज की कम्या नहीं रहेगी बहुत अच्छी पहले में राम राम झाल